क्लास 10 इंग्लिस CBSC सैंपल पेपर 2024-25 यानि इस सेशन का जो आपका प्रेजेंट सेशन चल रहा है इसमें CBSC का आपका जो मार्च या फर्वरी में जो एक्जाम होगे दस्तमी क्लास के उसमें इंग्लिस का पेपर आपका कैसे आएगा, कैसे दिखता है, कितने टोटल केसन जो किस परकार आपने वो उनका क्रेडिट चेक करना है कौन सा क्यूस्टन कितनी मार्क्स का होगा यह सारे शेंपल पेपर आज मैं आपको एक शेंपल पेपर दिखाने जा रहा हूं वैसे आई बटन में जाके आप जो ना सलेवस के बारे में दूसरा वीडियो उसमें देख सकते हैं कि कौन-कौन सा सलेवस है यहां मैं सलेवस पर कंसेंट्रेट ना करके सेंपल पेपर पर कंसेंट्रेट करना चाहता हूं ताकि आपको एक्जेक्टली मालूल पढ़श के कि आपके एकजाम में इस परकार के उसन आएंगे वो जानना आपके लिए बहुत जरूरी है तभ कि पेपर का जानना बहुत जरूरी होता है एक्जाम में कि पेपर आपको मालूम हो तब आना आप अच्छी तैयारी कर सकते हैं और पेपर देखने से कॉन्फिडेंस भी डिवलप होता है बच्चों में यहां हमारा पेपर ऐसा आएगा क्योंकि आप पहली बार बोर्ड के एक पॉर्ड का एक्जाम और स्कूल का एक्जाम एक जैसा होता है चलो अभी हम आपको दिखा देते हैं कि पेपर कैसा आएगा लेट्स मूँटू दा लैब्टॉप यह देखिए यह आपका बेलकुल हूग हूग क्यूशन पेपर है यह क्यूशन पेपर आपका ऐसे आएगा यहां आपने रोल नमबर लिखने आपने इन में दूसरा क्यूशन पेपर के अंदर कभी भी एक्जाम में आपने कुछ नहीं लिखना होता सिरफ रोल नमबर यहां अल्ली रोल होंगे यानि class 10 में 10th class में 11 questions होंगे total है ठीक है serial number of the question paper in answer book before attempting it question paper में जो serial number होता है वो आपने लिखना होता है answer sheet के अंदर ठीक है यह आपका serial number है यह आपने लिखना होता है अब उसके बाद उसके बाद जो ना आप पर ऐसे आएगा language and literature 80 marks का है तीन गंटे 3 hours you will get total marks 80 marks general instruction you can check this question paper comprises 11 questions it means it has 11 questions in it all questions are compulsory second thing and it will have three sections इसके तीन sections होंगे section a will be of reading skills where your reading skills are going to be checked section b is going to be part of grammar 10 marks and creative writing skills 10 marks यह आपके 20 marks का रहेगा यह आपका जोना 20 marks का रहेगा 10 marks grammar grammar or 10 marks writing skills or section c 40 marks का रहेगा and you will have first flight दोनो बुक्स जो आपकी first flight और आपकी footprints without fit यह दोनो बुक्स आपकी literature मायेंगे it means literature का जो ना credit है 50 percent total marks 80 20 marks reading 20 marks writing and grammar and 40 marks only for uh text books अब जाशे पहला जोर section one it will contain two passages unseen passages though unseen passages आएंगे passage one will be of 10 marks total 20 रहेंगे और यह आपका factual based और आपका literature से किस्परकार का ऐसे रहेंगे ठीक है उसके बाद यह जैसे आप ऐसे paragraph सा जाएंगे उसमें तीन चार पांच छे ऐसे paragraph में आपका unseen passages आएगा यह कोई database को research fact database जो आएगा वो आपका second में आएगा यहां आपको कोई research paper मिल जाएगा किस परकार के चीज़ा आप मिल जाएगे ऐसे passages मिलेंगे उसके बाद आपको जैसे यहां answer the following question based on the above passage यहां मिलेंगे जैसे question number one है एक number का है कुछ इसमें mcqs भी रहेंगे उसे आपने direct question write भी करने होंगे ठीक है जैसे इसमें आपने दो sentence लिखने हैं यहां आपका यह एक number का रहेगा यहां आपने एक sentence कर लेना यह mcq हो गया यहां direct writing होगे और उसके बाद जैसे आप 40 words में लिखने के कम से कम दो कुस्तन आएंगे 40 words मज़े से आप text में लिखते हैं वैसे 40 words में दो दो number के बहुत important होते हैं यह diet passes आपको अच्छी तरह पढ़ना उसको scheme करें अच्छी तरह मैं underline कर लें अपने answer sheet में लिख लें main main points लिख लें और इस पर कर आपके यह किस कर दाएंगे ठीक है यह mcq एक और आ गया जिस तरह तो दो mcq होगे दो 14 words के होगे और इसके बाद यह एंटॉनिम्स भी आगे synonyms आगे किसी paper में एंटॉनिम्स आ जाएंगे तो यह भी mcq है जो synonyms एंटॉनिम्स में करा रहा हूं हर चेप्टर में हर चेप्टर में difficult word में इस एंटॉनिम सिनोनिम्स में आपको करा रहा हूं वो आपको यहां beneficial सिद्ध होने इसके बाद इस्कूल मिला गई है और एक हैट किशन जोंगे यह इंट किशन और टैन माक्स का जिसमें दो क्योंचन आपके आते हैं दो दो होगे तो दो दो नमबर में एक एक नमबर एक्स्ट्रा होगा तो टेन होगे कुश्टन आएंगे टोटल एट सेकिंड पैसे जाएगा रेडिंग कम्प्रियंसर में वह डेटा बेस्ट होगा चार्ट आ जाएंगे ग्राफ आ जाएगा स्टेटिकल डाटा होगे हैं जैसे यह एल्लीप एज्जुकेशन फिफ्टी परसेंट रेंटरी जैसे यह डेटा है सारा इसमें इस परकार डेटा बेस्ट है जैसे यह पाई चार्ट है यह आपका डेटा यहां लिखा हुआ है इतने परसंट इन्वार गियोश्ट चे इतने इस सारा database होता है शागेर वाला ये देखो इसके बाद इसमें ऐसे question फूशिज आते हैं जो data की आदार पर हैं तो analysis data करना आना चाहिए आपने पैसेज आपकर data करते हो उसमें इस परतार के मिनिमम है आपने आपने पैसेज आपने पर नहीं होंगे उन题 मेपर को सामने रखके आप ज़ Алеजीयिंग करें तो तो सारा उनतीकव कंप्रियंचन दो तिम दिन में कर लिए अच्छी तरह क्योंक इसमें कोई इसल्यवस का में इसमेंगा कोई स्वाख्रा थे अभी स्वाइब से मिँस्वा कुग पर नहीं तो यह दस करने हैं बारा मेंशे 12 मेंशे grammar के 10 करने हैं तो बड़े ध्यान से करने होते हैं यह 10 Marks ही होंगे 10 Marks फूल आ सकते हैं फूल 10 Marks कोई नुम्बर आप पर डिटेक्ट होने की चांस नहीं है इस परकार यह हो गया आपका grammar portion 12 क्यूशन मेंशे 10 अब creative writing skills writing skills का क्यूशन आएंगे दो क्यूशन नुम्बर फॉर यह आपकी जो ना write letter लेटर लिखना है एक लेटर आएगा टीक है तो एक letter दो मेंशे एक editor को letter होता है कोई भी आ सकते हैं तो वह आपके syllabus में जो हैं वह letter writing करने हैं दो मेंशे एक करना होता है question 5 भी पांस नंबर का होता है यह भी पांस नंबर का होता है तो यह आपने इसमें comparative study जैसे यह question पांस था यह आ गया तो इसमें जैसे मान लो यह है right analytical paragraph paragraph लेखना यह database इसको पढ़ गए एक paragraph बनाना है तो इस परकार के question आपके analytical based आते हैं question section C section C बहुत important द्यान दीजिए बच्चो 40 number का होता है question number six आता है जो literature में वो आपका one day innovation आईवाज और मैं with sense of history in the first decade यह जैसे नेलसन मेंडे लगा है यह आपका first flight से first flight से पहला six question number जो ना reading comprehension का हैगा reading comprehension यानि first flight को आपने detail में पढ़ना है सबी chapters की जो ना line by line explanation आई बटन में जाके आप जुरूर देखेंगे ठीक है उसके बाद आपको यह question मिलेंगे चार इसमें और यह होगा five marks का तो कितना important होगे reading comprehension देखो बीस नंबर का reading comprehension उपर था और वाइस पांच नंबर यह होगे reading comprehension सारे reading comprehension के आपको पूरी poems के reading comprehension के आई बटन मिल जाएंगे तो सारे वीडियो मिल जाएंगे सब यह आपका पांच नंबर का यह रहेगा यानि दो stanza आएंगे ए और इसमें से चार question आएंगे ठीक है कुछ mcq आएंगे कुछ direct लिखने आएंगे एक option आएगा यानि दो stanza में से एक आपने answer करना है इसका मतल पांच माक्स यह पांच पहले के और भाई पलस टैन माक्स किस्टन नंबर वन टैन माक्स किस्टन नंबर टू तो पांच पांच दस बीस अर तीस 30 किस्टन 30 माक्स का reading comprehension यह सारा reading comprehension है यह सीन है पैड़े unseen है यह सीन स्टेंजार है और फर्स्ट फ्लाइड मुट्शेव आएंगे यह reading comprehension तो तो देखो कितना important है इसलिए reading comprehension को सबसे ज्यादा important समझ के उस पर आपने सबसे ज्यादा ध्यान देना है आप आप सुच्छेंगे यह सारे reading comprehension कि इतने क्यों हाते हैं क्योंकि reading comprehension ही main होता है किसी भी language को सीखने के लिए reading comprehension मुझा मतलब how must you comprehend how much did you understand और जब आपको यह समझवाएगी तो आपको words भी आजाएंगे vocabulary भी आजाएंगे यानि कितना ज्यादा reading करोगे reading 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 दिमाग में बठा ले English की reading में newspaper पढ़िए English के newspaper पढ़िए magazines पढ़िए websites पढ़िए अच्छे अच्छे articles पढ़िए आप यह practice आज से शुरू करते हैं यह दस्वी क्लास में तो reading comprehension में आप strong होते जाएंगे reading comprehension का question हर competition में आता है question ही नहीं वो language सिखाने का जैसे हमारी website है जिसका नाम है read learn, excel, any read तीन वर्ड से बनी है learn और excel तीन वर्ड से बनाए तीनों के meaning है जितना आप reading करेंगे आप learn करेंगे maximum reading करेंगे पढ़ेंगे तो शीखेंगे और जब learn हो जाएगा तो excel करेंगे यानी success पर आप दोगी और यह success पर excel करने के लिए यहां गोल के reading पर ही जाना पड़ता है so reading is the best to learn any language and reading is not state for enjoyment reading is to understand how much did you understand अगर आप यह चीज़े देरी देरी प्रेक्टिश करेंगे ऐसे questions पर पर तो read learn action पर आपको सारा का सारा class 10 का सलिया बस मिल जाएगा पूरे पिछली सालों के सीबेस सीगेर सब क्यूस्टन पर आपको सोल मिल जाएगे ठीक है साथ साथ उनके वीडियो भी मिल जाएगे इस परकार question number 8 आठ आता है चार question करने होते हैं ठीक है first flight का जिसमें आपकी poem भी आएगे और जिसमें आपकी chapters भी आएगे नो चैप्टर दस पोयम नो चैप्टर है टैन पोयम से ठीक है चार question करने है पांच में से और चारती बारा बारा नंबर के question है short question और short question में 90% वही question आते हैं जो आपके chapter के अंदर होते हैं जैसे oral comprehension है oral comprehension आता है इसमें आपनी first flight में और जो टेक्स के पीछे question होते है नहीं सारे textual question आते है short question इससे बहार नहीं आएंगे तो यह पांच में से चार करने है next question number nine जो है वह आपका एक गिसम से होगा nine है दो question करने हैं तीन में से यह आपका footprints without fit footprints without fit ठीक है यह भी सारे जो reading के question लिखे होते हैं read and find out read and find out question उपर ही पाओगा पढ़ो और इन questions का answer तो जैसे यह footprints का question यह सारे यह सारे उसी में चाहते हैं ठीक है अब आता है question number 10 question number 10 आता है आपका first flight से first flight का long answer question होता है इसमें आप द्यान देना इसमें आपको कोई भी long answer direct नहीं मिलेगा direct question नहीं मिलेगा इसको आपको बहुत practice करने बढ़ेगी पूरा chapter आपको एक chapter से दो chapter तीन chapter मिला के question मणा लेगे जैसे यह question है हमारा यह in the chapter a baker from goa एक chapter हो क्या the narrator talks about his childhood अपने childhood के बारे में goa के बारे में बात करते हैं and font of memories in under 20 words write a presentation draft presentation draft बनाना है comparing the childhood of narrator a baker from goa to that of Nelson Mandela नेलसन मंडेला वाला chapter और baker from goa में दोनों का नेलसन मंडेला का बच्पन और इसका बेकर from goa का बच्पन दोनों में तुलना करके compare करके फिर करते हैं क्यूस्टन बनाना आपने ऐसे लिखना childhood memories remind and importance of childhood memories दोनों चेप्टर का reference दालगे फिर आपने इसको एक presentation देंगी है जैसे slide show है या आपने अच्छ अच्छे points में में पाइंट्स बना दिये वह है इस परकार जो ना आता जैसी अगला कि उसने एमेंडा प्रोम एमेंडा इस टीनेजर लाइक एनी फ्रेंक का भी आगया एमेंडा का भी आगया यानि दो पोयम एक साथ मिला के राइट यूर आंसर इन अन्डेटूंटर कन्वर्सेशन विलेंड एनी फ्रेंक और एमेंडा के बीज में डिपरेंट प्रस्पेक्टिव लाइफ क्या बात चीज तो त्यानिए हाँ आपने कन्वर्सेशन लिखने डायलोग्स लिखने हैं ठीक है तो इस परकार आपने करना होता है तो यह आपका जैसे सेंपल हो गया सेंपल पेपर जो आपका 24-25 माएगा इसमें इंपोर्टेंट पॉइंट क्या होगे इंपोर्टेंट पॉइंट्स कि द्यान देलो एक पर समराइज कर देता हूं सारा को यह तीन तो सेक्षन होगे एबी सी यह होगा आपका रेडिंग धिंग सेक्षन ठीक है यह ओका आपका 20 माक्स का 10 पलस 10 और बी होगजा आपकी गरामर 10 marks और writing skills लेटरादा जिसमें ज़्यादा तर 10 marks और presentation भी आज आती है C हो गया आपका literature जिसमें आपकी दोनों books आती है both books और उसके अंदर आपका जो ना ये 40 marks का होगा total question होगे इसमें आपके में 11 question number 10 और 11 long answer question होगे भई जो comparison अगरा अगरा गया होते है ठीक है और इसमें सबसे ज़्यादा जो important चीज़ है जैसे ये long answer होते हैं और reading comprehension 30 number की बन जाएगी 20 number के दो paragraph unseen आएगे और एक paragraph आएगा first flight के text chapter में से यानि प्रोज में से और एक sentence आएगा आपकी poem में से कहने का मतलब यह है कि footprints जो footprints without fit है उसमें से आपको कोई भी comprehension करनी आएगा तो उसमें आप text क्या कर सकते हो footprints में आप main main points points करके ही chapter को पूरा कर सकते हो क्योंकि reading comprehension नहीं आती इसलिए detailed study नहीं है और जबकि आपकी first flight book को बोलेंगे आमें detailed study यह detailed study है इसमें आपने सब कुछ पढ़ना पड़ेगा हर word हर line हर paragraph हर foot prints without foot में आपे यह चीज अवाइड कर सकते है तो मुझे आशा है कि आपको नहीं मेलकूल समझ में आ गया होगा sample paper कैसे आते है मैंने main main चीज जो main main इसके ideas थे tips थी techniques थी execution कैसे होते है इसका कितना credit है यह जानना बहुत जुरूरी है so that you can make your plan you can make your strategy for your final examination this is going to be happen in feb 2025 2025 में होने वाला है ठीक है और मुझे आशा है कि आपको पूरा simple paper समझ में आ गया होगा अगले video में अगली class के अंदर हम आपको पूरा paper solve कराएंगे और कैसे solve करते हैं वो भी दिखाएंगे पलस साथ में कैसे cbsc में बच्चे examination paper son करते हैं वो भी दिखाएंगे ताकि आपको कोई भी दिख्कत ना हो paper में अच्छीत में कैसे लिखते हैं तो अगर अच्छे लगा हो तो चैनल को बच्चो सब्सक्राइब करते हो और बार में क्लास तक मैं आपके साथ हूँ और जो presentation हम देंगे शारे दस्वी क्लास के वीडियो तारे यू प्रिंशिपल सार यूट्यूब चैनल पे आपको हर वीडियो मिलेगा मैंने अपना नाम तो बताया है नहीं वो सकता आपको मालूम हो मैं हूँ MS सियादो आपका हर लेंगिज में मैं इंगलिस और इंडी दोनों में बढाता हूँ इंदी वाले बच्शों को भी बेनीफिट हो जाये lots इंदी वाले बच्चों को भी बैनीफिट हो जाये चीबेसी का हो अरियना बॉर्ड का हो राइस्तान बॉर्ड का हो बथ्या-पर्देश बॉर्ड उतर बॉर्ड टरनाट का बॉर्ड सब इंडियूइड बॉर्ड का भी सारा किसेंज मैं इसके अंदर करता हूं तो आप चैनलों से सब्सक्राइब कर ले और थैंक यू थैंक यू बाई बाई